Welcome to Text Galaxy, keep watching keep learning. UP triple S C PET 2022 के प्रैक्टिस सेट चैनल पर स्टार्ट हो चुके हैं। लेखपाल की सफलता के बाद अब पेट में अच्छा स्कोर करने का समय आ चुका है। चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि आपका कोई भी प्रैक्टिस सेट ना छूटे। चलिए देखते हैं आज का प्रश्न। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत। पहला प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों और वस्तुओं की सुरक्षा से संबंधित है? अनुच्छेद उनचास। करेक्ट आंसर सी होगा। भारत के संविधान के अनुच्छेद उनचास का संबंध राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों और वस्तुओं की सुरक्षा से है। अनुच्छेद 48 कृषि एवं पशुपालन का संगठन, अनुच्छेद 48 ए पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीवों की रक्षा से संबंधित है। अनुच्छेद 50 न्यायपालिका व कार्यपालिका के पृथक्करण से संबंधित है। नेक्स्ट है मौलिक अधिकार एवं कर्तव्य। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद विधिक समता यानी कानून के सामने समानता से संबंधित है? चौदह। करेक्ट आंसर ए होगा। अनुच्छेद चौदह विधि के समक्ष समता और समानता से संबंधित है। यह मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है। संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मौलिक अधिकार वर्णित है। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कानून के समक्ष समानता प्रदान करता है? चौदह। करेक्ट आंसर बी होगा। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार ने भारत रत्न और पद्मश्री को प्रारंभ किया? अनुच्छेद 18। करेक्ट आंसर डी होगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 18 एक के तहत राज्य सेना या विद्या संबंधी सम्मान के अतिरिक्त और कोई उपाधि प्रदान नहीं करेगा। अतः अनुच्छेद 18 के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार ने भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों, पद्म विभूषण, पद्म भूषण एवं पद्मश्री को प्रारंभ किया। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद मानव के क्रय विक्रय तथा जबरदस्ती मजदूरी कराने पर प्रतिबंध लगाता है? तेईसवां। करेक्ट आंसर ए होगा। नेक्स्ट है, कौन सा मौलिक अधिकार अल्पसंख्यकों के हित हितों के संरक्षण की बात करता है? सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार। करेक्ट आंसर डी होगा। नेक्स्ट है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार के तहत आता है मौलिक अधिकार। करेक्ट आंसर ए होगा।
संवैधानिक उपचारों का अधिकार मौलिक अधिकार के तहत आता है। भारतीय संविधान के भाग तीन के अनुच्छेद 12 से 35 तक मौलिक अधिकार का उल्लेख किया गया है। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अनुच्छेद 32 में ही संवैधानिक उपचारों का उल्लेख है। अनुच्छेद 32 के तहत उच्चतम न्यायालय को बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण रिटें जारी करने का अधिकार प्राप्त है। इसे बी आर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए संविधान ने किसे विशेष उत्तरदायित्व सौंपा है? उच्चतम न्यायालय। करेक्ट आंसर ए होगा। नेक्स्ट है, मार्च 2019 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? ग्यारह। करेक्ट आंसर डी होगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य दिए गए हैं? ग्यारह। करेक्ट आंसर डी होगा। नेक्स्ट है, मौलिक कर्तव्यों से संबंधित अनुच्छेद इक्यावन ए को संविधान में द्वारा शामिल किया गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा शामिल किया गया है। करेक्ट आंसर ए होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस एक की संस्तुति के आधार पर मूल कर्तव्यों से संबंधित प्रावधानों को भारत के संविधान में जोड़ा गया था? स्वर्ण सिंह समिति की। करेक्ट आंसर बी होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी समिति ने मूल कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित करने का सुझाव दिया? स्वर्ण सिंह समिति। करेक्ट आंसर बी। नेक्स्ट है, बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए थे? दस। करेक्ट आंसर सी होगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? लोक चुनाव में वोट डालना। करेक्ट आंसर ए होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।